जितनी सेवाएं हमारी विदेश मंत्रालय के नीचे अलग अलग अंगों द्वारा दी जा रही हैं, वो सब उस एक भवन के नीचे, एक खिड़की के नीचे लेके आऊंगी। और वहां से कल्पना उपजी Videsh Bhavan की। जैसा अभी बताया गया कि चार चीजें इसमें हमने तय की हैं। हमारे जो आर पी ओ हैं, पासपोर्ट कार्यालय, वो इसके नीचे हैं। हमारे जो पी ओ ईज हैं, जो हमारे श्रमिक बाहर जाते हैं, छात्र बाहर जाते हैं, नाविक बाहर जाते हैं, और विशेष तौर पर जो ई सी आर कंट्रीज में जाते हैं, उनको जो ई सी आर पासपोर्ट चाहिए होता है, उनकी जितनी तकलीफ़ें होती हैं, उसके लिए जो हमारा पी ओ ई कार्यालय है वो इसके नीचे होगा। हमारा ब्रांच सेक्रेटेरिएट, एक शाखा सचिवालय होता है, वो इसके नीचे होगा। आई सी सी आर के सेंटर्स इसके नीचे होंगे। और जैसा मैंने अभी जब आपने वीडियो में सुना हो, एक नई कल्पना आई है कि जो छात्र यहाँ से जाते हैं, जो श्रमिक यहाँ से जाते हैं, वो वहाँ के कानून कायदे ना जानते हुए फंस जाते हैं। और बहुत बार हमारे अनस्क्रूपुलस रिक्रूटिंग एजेंट उनसे पैसा लेकर उनको फंसा देते हैं। आपके यहाँ मुंबई में समुद्र तट पर बिल्डिंग्स की बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, जहाँ सैकड़ों युवजन बैठे हैं, जिनको ये बहलाकर कि हम तुमको क्रू मेंबर बना करके मर्चेंट नेवी के लिए ले जाएंगे, ऐसी जगहों पर भेज दिया जाता है जहां वो केवल खटारा जहाज में खड़े होकर पानी निकालने का काम करते हैं और बहुत बार उन्हीं जहाज़ों के साथ डूब जाते हैं। ऐसे बच्चों को काउंसलिंग करने का काम, सही सलाह देने का काम भी इसी भवन में हो, ये हम लोगों ने तय किया।